नमस्कार साथियों, तो फाइनली लंबे समय इंतजार के बाद बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है जिसका बहुत ही बेसब्री से इंतजार था। Bihar DElEd फॉर्म सत्र 2022 से 24 में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा आयोजित होगी अथवा नहीं होगी, शिक्षा विभाग ने आज क्लियर कर दिया है ऑफिशियल लेटर जारी करके। तो इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप और whatsApp group को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए शुरू करते हैं। साथ ही दोस्तों, यदि आप Bihar DElEd परीक्षा 2022 की तैयारी कर रहे हैं और समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा बुक खरीदें, तो न्यू पैटर्न और सिलेबस पर पूर्णतः आधारित श्री विनोद पुस्तक मंदिर पब्लिकेशन का ये बुक आप मार्केट से ऑनलाइन या ऑफलाइन तरीके से खरीद सकते हैं और अपने तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिए हैं, आप ज़रूर चेक कीजिए। सबसे पहले तो आप सभी प्रशिक्षकों का बहुत बहुत धन्यवाद और बधाइयाँ जिन्होंने डीएलएड सत्र 2022 से 24 में नामांकन को लेकर संयुक्त प्रवेश परीक्षा के मुद्दे को जोर शोर से उठाया है, ट्विटर के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से या फिर कॉल के माध्यम से। तो आप सभी के एकता का यहाँ पर परिणाम निकल कर आ चुका है। प्रवेश परीक्षा होगी अथवा नहीं होगी, बिहार शिक्षा विभाग की तरफ से ऑफिशियल लेटर जारी किया गया है आज की दिनांक में। तो आप सभी का एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद और आप सभी इसी तरीके से एकता का परिचय हमेशा देते रहिए। हमारे whatsApp group और टेलीग्राम ग्रुप से जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, प्रेषक जो है संजय कुमार, अपर मुख्य सचिव, बिहार शिक्षा विभाग पटना की तरफ से ये लेटर जारी किया गया है। सेवा में अध्यक्ष महोदय, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना बीएसबी बोर्ड को यहाँ पर लिखा गया है। यहाँ पर देखेंगे विषय सत्र 2022 से 24 में डीएलएड पाठ्यक्रम में नामांकन हेतु प्रवेश परीक्षा का आयोजन करने के संबंध में ये लेटर जारी किया गया है। आप सभी को पता है कि सत्र दो हज़ार बाईस, बीस से बाईस में नामांकन को लेकर प्रवेश परीक्षा आयोजित होनी थी, तो वो प्रवेश परीक्षा जो है नहीं हो पाई थी। और यहाँ पर देखेंगे उसी के संबंध में यहाँ पर बताया गया है कि उपर्युक्त विषय में कहना है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से सहमति के आधार पर शिक्षा विभाग के द्वारा निर्णय लिया गया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा डीएलएड में नामांकन हेतु संयुक्त प्रवेश परीक्षा आयोजित की जाएगी एवं मेधा सूची तथा चयन के आधार पर नामांकन हेतु प्रशिक्षण कॉलेज जो है वो आवंटित किए जाएंगे। इस क्रम में विभाग के द्वारा अधिसूचना भी निर्गत की गई थी, जो 2020 में निर्गत की गई थी, उसकी चर्चा की गई है। अब यहाँ पर देखेंगे कोविड के कारण से प्रवेश परीक्षा विगत वर्षों से नहीं हो पाई है। इस कारण से सरकारी प्रशिक्षण संस्थानों में ऑनलाइन के माध्यम से 10वीं एवं 12वीं कक्षा के प्राप्त अंक के आधार पर मेधा सूची बनाकर नियमानुसार नामांकन लिया गया। परंतु यहाँ पर देखेंगे प्राइवेट संस्था जिनकी संख्या लगभग 300 है, उसमें नामांकन की कोई पारदर्शिता व्यवस्था नहीं हो पाई है। तो वर्ष 2022 से 24 की प्रवेश परीक्षा के आयोजन के लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा बेल्ट्रॉन को मार्च 2021 से ही अनेक पत्र लिखे गए हैं। प्रधान सचिव सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग को भी पत्र के द्वारा एजेंसी चयन हेतु अनुरोध किया गया। तो ये एजेंसी नहीं मिल रहा था 2021 में, अब ये बहाना चल रहा है, तो खैर कोई बात नहीं। यहाँ पर देखिए वो चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। तो निर्धारित सत्र अनुसार डीएलएड अध्यापन की कक्षा 1 जुलाई 2022 से आरंभ होनी है, अर्थात जून 2022 के प्रथम सप्ताह में अभ्यर्थियों को संस्थान आवंटन का कार्य पूर्ण करना होगा। मतलब जून 2022 तक में प्रथम सप्ताह तक में नामांकन प्रक्रिया समाप्त करना है। अप्रैल चल रहा है, मई जून, इसका मतलब मई में ही सारी प्रक्रिया होनी है। इसके बाद देखेंगे ताकि नामांकन को लेकर 1 जुलाई से कक्षा प्रारंभ की जा सके, तो जून के लास्ट तक में ये प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है आप सभी के लिए। उपर्युक्त पृष्ठभूमि में बेल्ट्रॉन द्वारा एजेंसी का चयन कर उपलब्ध कराने में हो रही देरी को देखते हुए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति अपने स्तर से एजेंसी का चुनाव करेगी और परीक्षा का आयोजन करवाएगी, या फिर कहें यहाँ पर देख सकते हैं करवा सकती है। यहाँ पर देखेंगे परीक्षा का आयोजन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति करवा सकती है या अन्य विकल्प पर विचार किया जा सकता है, यथा ऑनलाइन की जगह ऑफलाइन या फिर प्रत्यक्ष परीक्षा भी आयोजित की जा सकती है। ऑनलाइन परीक्षा तो संभव नहीं है मेरे ख्याल से, तो ये जो है ऑफलाइन परीक्षा होगी। आप सहमत होंगे कि प्रवेश परीक्षा के माध्यम से चयन किया जाना पारदर्शिता एवं शैक्षणिक गुणवत्ता के दृष्टिकोण से उपयुक्त है। ठीक है, तो ये चीज़ें जो है लेटर के माध्यम से स्पष्ट कर दिया गया है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को ये भार सौंपा गया है, हो सके तो वो अपने स्तर से एजेंसी का चयन करे या फिर वो खुद से अपने स्तर पर परीक्षा ले ले ऑफलाइन और उसके आधार पर नामांकन की प्रक्रिया पूर्ण हो। तो ये जो है लेटर जारी कर दिया गया है। अब इसकी विस्तृत जानकारी के लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। गूगल ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है Bihar DElEd entrance exam Kosi study, आपको लास्ट में लगाना है Bihar DElEd entrance exam 2022, लेकिन लास्ट में आपको Kosi Study लगाना है जिससे कि आपको सटीक जानकारी मिल सके। इस तरीके से आपको गूगल में एक बार सर्च करना है। सर्च करने के बाद आप सभी देखेंगे फर्स्ट पेज पर ही जो है आपको एक अपडेट मिल जाएगा, Bihar DElEd online form 2022 entrance exam admit card syllabus. अगर सारी चीज़ें जानना चाहते हैं तो आपको इस लिंक को ओपन करना है, लेकिन आपको सर्च करना है Bihar DElEd entrance exam या ऑनलाइन फॉर्म।
आ, उसके बाद आपको Kosi Study लगाना ही है। इसके बाद देखेंगे आपका पेज कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम से संबंधित विस्तृत जानकारी दी गई है, कैसे जो है एग्जाम होगा, क्या सिलेबस रहने वाला है, वो सारी चीज़ें, कॉलेज का लिस्ट आपको मिल जाएगा, कहाँ पर कितनी सीटें हैं, वो सारी चीज़ें। और सिलेबस में आपको क्या-क्या पाठ्यक्रम शामिल किया गया है, एज लिमिटेशन क्या होना चाहिए, एप्लीकेशन फ़ी क्या होना चाहिए, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा अप्लाई करते समय और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा एडमिशन के समय, वो सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। तो आप सभी इस तरीके से Kosi study dot com website पर आइए और हर एक अपडेट सही सही पाइए। तो इस तरीके से दोस्तों अब एंट्रेंस एग्जाम होना तय हो गया है, तो आप सभी अपने तैयारी को और भी बेहतर बनाइए, तैयारी कीजिए। एंट्रेंस एग्जाम के लिए कौन सा बुक्स आपके लिए अच्छा रहेगा, कौन-कौन सा बुक जो है सिलेबस को अच्छे तरीके से कवर किया है, वो सारी चीज़ें हम वीडियो बनाए हुए हैं। आप Kosi Study वेबसाइट पर जा कर के वो सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वैसे हम आगे आप सभी के लिए वीडियो बनाते रहेंगे। तो नीचे कमेंट कीजिएगा अगर कोई भी डाउट है तो निश्चित रूप से कमेंट कीजिएगा, उस पर हम अलग से वीडियो लाएंगे इस तरीके से। इसके बाद यहाँ पर देखिए एडवर्टीजमेंट मिल जाएगा, कॉलेज लिस्ट मिल जाएगा, वो सारी चीज़ें। तो आप सभी जो है इस वेबसाइट पर विजिट कीजिए और कोई कमेंट करना चाहते हैं, डाउट है तो ज़रूर कमेंट कीजिए। और अगले वीडियो के लिए जल्द ही तैयार रहिए, आप सभी के लिए जल्द ही वीडियो आएगी। धन्यवाद आप सभी का।